हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता, Moong dal ka dosa. तो मूंग मैंने रात में भिगा के रख दी थी, वो छिलके वाली मूंग मैंने ली है, मतलब मूंग की दाल। अब इसको जार में डाल के चार लहसुन डालेंगे, चार कली, और एक मिर्च और थोड़ी सी अदरक और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। और इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसका अच्छा सा बैटर रेडी करेंगे। और बिल्कुल दाल बारीक पीसनी है, कुछ इस तरह से। देखिए दाल मेरी पीस के रेडी हो गई है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और चेक करेंगे कि डोसा के लिए बैटर रेडी है कि अभी नहीं। तो थोड़ा थिक है ये, तब इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और हमारा डोसा का बैटर रेडी हो गया। मतलब ऐसा ही होना चाहिए, ना गाढ़ा है ज़्यादा, ये ना पतला है, बिल्कुल सही है। तब चलिए स्टफिंग रेडी करते हैं। मैं पनीर ली हूँ और आलू भी ले सकते हैं आप लोग। और मैंने पनीर लिया है, इसमें दो कटी प्याज डालेंगे बारीक कटी, धनिया पत्ती डालेंगे और हरी मिर्च थोड़ी सी डाल देंगे और चाट मसाला और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, इसलिए कि बैटर में भी नमक डाला है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो हमारी स्टफिंग और बैटर दोनों रेडी हो गया है। अब तवा बिल्कुल गर्म था, मैंने पहले ही चढ़ा दिया था। अब इसमें पानी डालेंगे और तवा रेडी करने का रेडी करने का है, पहले आप ऑयल लगाइए, फिर बिल्कुल गर्म हो जाए तो पानी डालिए, उसको फिर साफ़ करिए, फिर जैसे बैटर मैं डाल रही हूँ वैसे बैटर डालिए। तो बैटर अच्छी तरह से मैंने फैला लिया है। अब इसमें ऑयल लगा लेंगे थोड़ा थोड़ा। ऑयल इसलिए लगाएंगे कि ये चिपके भी ना, वैसे तो नॉन स्टिक में आराम से निकल जाता है। देखिए अच्छी तरह से कलर भी आ गया है। और अब इसमें हम स्टफिंग लगा रहे हैं और हमारा डोसा अच्छे से सीख के रेडी हो गया है। अब इसको फोल्ड कर लेते हैं। आप किसी शेप में भी फोल्ड करिए। देखिए इतना क्रिस्पी है कि टूट गया थोड़ा सा। और हमारा डोसा रेडी हो गया है। और मैं चटनी के साथ, हरी चटनी, दही वाली चटनी जो होती है उसके साथ और सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। और चलिए दूसरा डोसा भी रेडी कर लेते हैं उसी तरह। अब इसको पानी डाल के साफ़ कर लेते हैं, इसलिए तेल तो पहले ही लगा रहता है उसमें। अब दूसरा बैटर भी वैसे ही डालेंगे हम, दो कलछुल बैटर डाल के अच्छी तरह से फैला लेंगे और थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा देंगे। सेम वही प्रोसेस रहेगा। और ये डोसा सच में बहुत <laughs> अच्छा लगता है, बच्चे बड़े सभी खाते हैं। और देखिए कितनी आसानी से निकल जाता है। मैं इसको दूसरी साइड भी सेक दे रही हूँ, इसलिए कभी-कभी लगता है कि दूसरी साइड थोड़ा सा कच्चा है, वैसे तो कच्चा रहता है नहीं, इसलिए कितना पतला रहता है ये कि एक ही साइड से दोनों दोनों कवर कर लेता है, मतलब सिक जाता है अच्छे से। अब इसमें स्टफिंग लगाएंगे और इसको भी फोल्ड कर देंगे, इसलिए कि ये डोसा हमारा रेडी हो गया है और बहुत ही क्रिस्पी बना है। और कलर तो आप लोग देख ही रहे हैं।
कलर भी कितना अच्छा आया है। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जो भी रेसिपी चाहिए आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और नाश्ते में तो पूछिए ही मत, खा लेंगे तो पूरे दिन भूख ही नहीं लगेगी। और देखिए कितना क्रिस्पी डोसा बना है। अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, नमस्ते, बाय बाय।